Hello students, welcome to my channel Chemistry World by Vandana. This is the part 3 for 12th standard NEET MCQ chapter 2 solution. हमने ऑलरेडी दो पार्ट में फाइव फाइव एमसीक्यू हर पार्ट में मैंने एक्सप्लेन किए हैं। अब नेक्स्ट 11 से लगभग 15 फाइव एमसीक्यू मैं इस पार्ट में एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। आशा करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा इसके पहले के 10 एमसीक्यू। चलो ठीक है, तो अब हम शुरू करते हैं। यहाँ पे आपको जो दिया है बिल्कुल सिंपल है कि equimoles aqueous solutions of sodium chloride and barium chloride are prepared, and if the freezing point of sodium chloride is minus 2 degree Celsius, the freezing point of barium chloride expected to be. देखो क्वेश्चन को समझने की कोशिश कीजिए क्या दिया है उन्होंने। बिल्कुल यहाँ पे सिंपल चीज़ है कि आपको यहाँ पे जो चीज़ दी है कि इक्विमोल्स दिए हैं, किसके, सोडियम क्लोराइड और बेरियम क्लोराइड के, दोनों के इक्विमोल्स है, राइट। मीन्स उनके नंबर ऑफ मोल्स दोनों के सेम है, सोडियम क्लोराइड और ब्रोमाइड। उसमें से फ्रीजिंग पॉइंट सोडियम क्लोराइड का दे दिया है माइनस टू डिग्री सेल्सियस। तो आप जरा यहाँ पे देख लीजिए, delta T F is equal to T F naught upon T F. Sodium chloride के लिए हम निकाल सकते हैं क्योंकि फ्रीजिंग पॉइंट सोडियम क्लोराइड का दिया है और वो भी एक्वस सॉल्यूशन है, मतलब यहाँ पे T naught F freezing point आप देख लीजिए वाटर का जीरो डिग्री सेल्सियस है, जबकि T F of sodium chloride जो है आपका माइनस टू डिग्री सेल्सियस है। ठीक है, तो आप इसमें से टू टी एफ निकाल सकते हैं। What is that delta T F? तो जीरो माइनस ब्रैकेट में minus two, that is two degree Celsius. ठीक है, ये सोडियम क्लोराइड के लिए हुआ। ठीक है, अब देखिए दूसरी चीज़ दी है उन्होंने, ये हो गया। अब हमारे पास ये चीज़ आ गई तो हमारे पास फार्मूला है कि delta T F is equal to I K F into M. ठीक है, ये फार्मूला दिया है हमारे पास और आपको पता ही है I factor van't Hoff factor आपका सोडियम क्लोराइड के लिए आएगा टू फॉर सोडियम क्लोराइड और आई फैक्टर आपका थ्री आएगा फॉर बेरियम क्लोराइड, क्योंकि नंबर ऑफ आयंस पे है, सोडियम में वन एंड टू इसलिए आई फैक्टर टू, जबकि iodine I van't Hoff factor for barium chloride में बेरियम का एक और दो क्लोरीन के तीन हो गए, इसलिए उसका वांट ऑफ फैक्टर थ्री। ठीक है, चलो इक्विमोल्स है। What is meaning by equimoles? Equimoles का मतलब है कि यहाँ पे नंबर ऑफ मोल्स जो भी है आपका एम जो है फॉर NaCl and M for barium chloride दोनों का इक्वल है। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं डेल्टा टी एफ जो आपका दिया है, राइट, आपका सोडियम क्लोराइड के लिए I into K F into M. ठीक है, तो यहाँ पे हमें बिल्कुल सिंपली ये कर लेना है कि ये चीज़ें यहाँ पे दी हुई है और इधर भी आपका आता है delta T F barium chloride I factor into K F into M, ये एन ए सी एल के लिए है और ये एम आएगा बेरियम क्लोराइड के लिए। तो ठीक है, ये दोनों इक्वल होने के कारण कैंसिल हो गए। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं, इसमें तो आपका ये दोनों चीज़ें आई आपकी। ठीक है, तो हम डिवाइड करके भी कर सकते हैं इसको, ये दोनों सेम हैं तो हम यहाँ पे बिल्कुल सिंपल आपको क्या करना है, एम फैक्टर दोनों का सेम है तो इसको डिवाइडेड कर देते हैं। ये divided this delta T F divided किसके बराबर आएगा, मैं इसको थोड़ा ठीक से लिख के दिखा देती हूँ, सॉरी। एम इसके लिए वैल्यू आएगी delta T F N A C L upon I into K F. इधर भी आएगा delta T F barium chloride, ठीक है, अपॉन आई के एफ, क्योंकि एम एम दोनों का सेम है इसलिए। ठीक है, अब हम वैल्यू यहाँ पे डाल देते हैं, देख लीजिए वैल्यू क्या क्या आएगी आपकी। जैसे यहाँ पे हमारे लिए डेल्टा टी एफ देख लीजिए, इसके लिए दिया है हमारा टू, राइट। यहाँ पे देख लीजिए आई फैक्टर हमारा यहाँ पे आएगा और के एफ दोनों कैंसिल हो जाएंगे। ठीक है, अब देख लीजिए आई फैक्टर इसमें हमें क्या निकालना है, delta T F barium chloride निकालना है और ए दिया हुआ है, तो इसमें देख लीजिए डेल्टा टी एफ हमारा टू आया, डिवाइडेड आई फॉर इट कितना है वो भी दो है बराबर, ये हमें निकालना है बेरियम क्लोराइड और इसका आई फैक्टर है थ्री। ठीक है, तो आप देख लीजिए कट हो गया, मीन्स डेल्टा टी एफ आपका कितना आया। So you find that delta T F, यहाँ पे मैं लिख रही हूँ, you find that here delta T F is equal to three आया, और आपको पता ही है delta T F is equal to T F naught minus T F, ये किसके लिए, बेरियम क्लोराइड के लिए। ये थ्री आया, इसका जीरो है और ये T F freezing point for barium chloride. तो देखो ये माइनस साइन इधर चला जाएगा, means freezing point for barium chloride is equal to minus three degree Celsius. तो थ्री डिग्री सेल्सियस कहाँ पे है? तो ऑप्शन आएगा आपका बी। ठीक है, चलो अब आगे देखते हैं next, the degreeofionizationofhf आपको दिया हुआ है degreeofionizationofhf का, बिल्कुल सिंपल है, देख लीजिए। यहाँ पे हाइड्रोजन आयोडाइड आपका दिया हुआ है, degreeofionizationofhf hydrogen sorry fluoride जो दिया है आपका, आ, in 0.1 molal aqueous solution is of the, आपको निकालना है, मीन्स अल्फा निकालना है हमें। क्या निकालना है? अल्फा, degreeofionizationofhf किसका? हाइड्रोजन फ्लोराइड सॉल्यूशन का। जिस हाइड्रोजन फ्लोराइड सॉल्यूशन के लिए आपको दिया हुआ है, क्या क्या चीज़ें दी हुई हैं, सिंपल है, आपको they have given the things like कि उसका मोलालिटी दिया हुआ है 0.1 मोलालिटी सॉल्यूशन है, उसका फ्रीजिंग पॉइंट सॉल्यूशन का दिया है, के फैक्टर भी दिया है। ठीक है, तो चलो भाई, और, अ, हम सबसे पहले यहाँ पे निकाल लेते हैं क्या क्या चीज़ है हमारे पास। देखिए क्या चीज़ आएगी, delta T F is equal to हमारे पास है जैसे, अ, के एफ इंटू एम, के फैक्टर उन्होंने दिया है 1.86 और ये 0.1 मोल सॉल्यूशन के लिए निकालते हैं, delta T F for solution H F solution के लिए निकालते हैं। ठीक है, तो वो आएगा 1.86 इंटू दिस वन और ये लगभग आया 0.186। ठीक है, तो देख लीजिए 4 हो गए हमारे 5। तो इस तरह से आपका यहाँ पे लगभग ये हो गया हमारा। ठीक है ना, ये हमारा डेल्टा एफ कैलकुलेटेड हो गया। ठीक है, अब डेल्टा टी एफ हमारा ऑब्जर्व हम देख लेते हैं क्या है। जैसे डेल्टा टी एफ ऑब्जर्व क्या है हमारा, delta T F observe question देख लीजिए आपका दिया हुआ होगा यहाँ पे। आ, डेल्टा टी एफ ऑब्जर्व अगर हम यहाँ पे निकालते हैं तो यू फाइंड दैट बिल्कुल सिंपल है। आ, यहाँ पे आपको क्वेश्चंस में जो जो चीज़ें दी है उसका आपको पहले देखना पड़ेगा कि the degreeofionizationofhf aqueous solution का दिया है, हाँ freezing point of the solution is this one, right. तो आप डेल्टा टी एफ ऑब्जर्व निकाल सकते हैं। How you can find out T F naught minus T F, right. तो यहाँ पे 0 है, माइनस यहाँ पे माइनस आपका आया 197, मतलब one zero point one nine seven degree Celsius.
ये हमारा आ गया डेल्टा टी एफ ऑब्जर्व, ठीक है। तो इस तरह से हम यहाँ पे एक कैलकुलेटेड है, हमने कैलकुलेटेड कैसे किया, के एफ इंटू एम, के एफ हमें दिया था वन पॉइंट एटी सिक्स और उसकी दी थी जीरो पॉइंट दिस, तो ये निकाल लिया। और सॉल्यूशन का फ्रीजिंग पॉइंट पर से हम ऑब्जर्व में से निकालेंगे दिस वन, ठीक है। तो देख लीजिए हम अब यहाँ पे आई फैक्टर निकालते हैं। आई फैक्टर कैसे निकालेंगे, डेल्टा टी एफ आपका आएगा observe upon delta T F calculated, या जो दिया है। ऑब्जर्व आया zero point one ninety seven और कैलकुलेटेड है zero point one eighty six. अगर इसको करते हैं तो लगभग हम देख लीजिए एक वन पॉइंट लगभग आएगा एलेवन, एलेवन मीन्स आपका लिखो जीरो और एलेवन हंड्रेड, तो लगभग हमारा हो जाएगा सिक्स, ठीक है। इस तरह से आपको देखना है। तो ये हो गया आई फैक्टर, मीन्स वन आता है आई फैक्टर, ठीक है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें ये चीज़ हमने क्यों निकाली, इसका रीज़न है, आई फैक्टर निकाल लिया क्योंकि डिग्री ऑफ आयनाइजेशन जो दिया है आपको वो ढूंढना है, आपको अल्फ़ा ढूंढना है। तो देखो एच एफ जो है आपका, एच एफ अल्फ़ा आपका डिग्री ऑफ क्या है, डिग्री ऑफ आयनाइजेशन है। चलो आपका एच एफ जो है वो इनिशियल स्टेट में आपको पता ही है एच प्लस और एफ माइनस देता है। तो इनिशियली ए जो है इनिशियली, फिर इसके बाद आयनाइजेशन के बाद फाइनल, इनिशियली ए वन है तो ए बी जीरो जीरो आता है। फिर अगर वो वन माइनस अल्फ़ा डिग्री है तो ये अल्फ़ा और अल्फ़ा, सो टोटल हमारे number of moles after ionization, ionization हो जाने के बाद टोटल नंबर ऑफ मोल्स कितने आएंगे, तो one minus alpha plus alpha plus alpha, that is one plus alpha, ठीक है। तो ये हमारे नंबर ऑफ मोल्स आएंगे और हमें पता ही I is equal to one plus alpha जो टोटल है और इनिशियली कितने थे one. So you find that alpha is equal to, और आई वैल्यू कितनी है आपकी, that is one point zero six is equal to one plus alpha. So alpha is equal to one point zero six minus one, that is zero point six.
ठीक है, zero point alpha is zero point six zero six zero six है, मीन्स अल्फ़ा आपका परसेंटेज में देखा जाए तो सिक्स परसेंटेज कितना आएगा, सिक्स परसेंट। क्या किया आपको थोड़ा सा मैं फिर से वापस बता देती हूँ कि यहाँ पे डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन आपका in one zero point one molal aqueous solution में कितना आएगा वो ढूंढना है। अगर उस सॉल्यूशन का फ्रीजिंग पॉइंट दिया है और के फैक्टर दिया, तो देखिए फ्रीजिंग पॉइंट दिया है सॉल्यूशन का, तो आ, पहले आप देखो डेल्टा टी एफ कैलकुलेटेड निकाल लो, क्या आएगा आपका, that K F is one point eight six, right, और यहाँ पे आएगा एम सॉल्यूशन का मोलैलिटी, ये आपका कैलकुलेटेड है। अगर ऑब्जर्व में देखो जी तो delta T F is T F naught minus T F जो दिया है आपका इतना है। अगर दोनों का डिवीजन करते हो तो आई फैक्टर हमें मिलता है उतना। अब आई vantsofffactor मिलने के बाद आप देखो जब एच एफ का आयोनाइजेशन होता है तो इनिशियली वो वन है मोल, तो एच प्लस और एफ माइनस जीरो जीरो रहेगी, और फाइनली जब अल्फ़ा डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन होता है तो इतना डिग्री यहाँ से जाएगा तो अल्फ़ा अल्फ़ा मिलेगा। तो आपको पता है टोटल नंबर ऑफ मोल्स मतलब जो फाइनल में जितने आयोनाइजेशन हो जाने के बाद जितने भी हमें मिले उन सब का एडिशन, तो प्लस करो तो वन प्लस अल्फ़ा आता है, ये कट हो जाएगा। और हमें one plus alpha, I is what, one plus alpha, ये आपके फाइनल के टोटल नंबर ऑफ मोल्स और इनिशियल के नंबर ऑफ मोल्स, राइट। ये हमारा आई फैक्टर आया, vantsofffactor, राइट। तो ये देख लीजिए इसकी वैल्यू दी है आपकी वन पॉइंट जीरो सिक्स, ठीक है। बस आपको यही चीज़ यहाँ पे करनी है और इसमें से one minus zero point zero six alpha आया, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स मतलब सिक्स परसेंट, तो सिक्स परसेंट का है option A, option A answer क्या आएगा इसका, ऑप्शन ए, ठीक है। चलो नेक्स्ट एमसीक्यू हम ट्राई करते हैं। व्हाट इज दैट वन, बिल्कुल सिंपल है। नाइट्रोजन का पार्शियल प्रेशर दिया उन्होंने, the partial pressure of nitrogen in air, right, the partial pressure of nitrogen in air is zero point seventy six A T M and its Henry's law constant आपको दिया है Henry's law constant seven point six ten raise to four A T M at three hundred kelvin. What is the mole fraction of nitrogen in solution obtained when air is bubbled through water at 300 degree? बिल्कुल भाई नाइट्रोजन गैस है जो हवा में इतना उसका पार्शियल प्रेशर है और हेनरीज लॉ कांस्टेंट भी दिया है। लेकिन जब नाइट्रोजन को हम सॉल्यूशन के अंदर, पानी के अंदर डीप करते हैं, मतलब डिजॉल्व करते हैं नाइट्रोजन गैस का, तो उसका नाइट्रोजन सॉल्यूशन बनता है। तो क्या मोल फ्रैक्शन आएगा नाइट्रोजन का जब हम सॉल्यूशन में When air is bubble through the, हमें उसका मोल फ्रैक्शन निकालना है जब हम नाइट्रोजन सॉल्यूशन 300 केल्विन पे बनाते हैं। बिल्कुल सिंपल है, आपको जो जो चीज़ें दी है उसको हमें देखना है। अगर हेनरीज लॉ के हिसाब से हम देखते हैं तो हमारा हेनरीज लॉ के हिसाब से यू फाइंड that Henry का लॉ जो होता है हमारे, अगर हम इसको देखते हैं कि भाई अगर जब यहाँ पे नाइट्रोजन गैस हवा में था तो नाइट्रोजन गैस का हवा में देख लीजिए क्या दिया है उन्होंने। When nitrogen gas is in air its pressure is कितना है, 0.76, राइट। अब यही नाइट्रोजन गैस जब आप देखिए कि उसको जब नाइट्रोजन गैस को जब हम पानी के अंदर डिज़ोल्व करते हैं, डिज़ोल्व करने के बाद आप उसका जो सॉल्यूशन बनता है, तो आपको यहाँ पे पूछा है कि कितना मोल फ्रैक्शन होना चाहिए, राइट, नाइट्रोजन का, जब वो हम उसका हवा उसमें से बबल करे इन दैट टाइम्स, राइट। ये चीज़ हमें यहाँ पे देखनी है। तो उसके लिए आपको यहाँ पे सबसे पहले देखना पड़ेगा कि what is Henry's law, Henry's law क्या होता है और उस हेनरीज लॉ को हम यहाँ पे किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं, राइट। तो देखिए हेनरीज लॉ आपको यहाँ पे दिया हुआ है, बिल्कुल सिंपल है। अगर हम हेनरीज लॉ देखें, जैसे रॉल्स लॉ के बाद हमारा हेनरीज लॉ का ही आता है, तो हेनरीज लॉ के हिसाब से हमने यहाँ पे हेनरीज लॉ कांस्टेंट भी देखा है और हेनरीज लॉ का जो एप्लीकेशन है उसको भी हमने यहाँ पे देखा है। तो मोल फ्रैक्शन कैलकुलेशन करने के लिए हेनरीज लॉ का यूज़ किया जाता है। तो किस तरह से हम यहाँ पे देखेंगे, अकॉर्डिंग टू हेनरीज लॉ जैसे दिया है, तो आपका यहाँ पे अकॉर्डिंग टू हेनरीज, जैसे यहाँ पे उन्होंने दिखाया है कि you find that partial pressure जो आपका दिया हुआ है उसको ढूंढने के लिए अकॉर्डिंग टू हेनरीज लॉ आप यहाँ पे लिखोगे by Henry's law. Henry's law के हिसाब से आपका दिया है that partial pressure of nitrogen is equal to आपका आ, जो है Henry's law constant, right, this one into आपका partial pressure mole fraction of nitrogen, right. This one is your Henry's law constant, ये आपका जो है हेनरीज लॉ कांस्टेंट है और this is a mole fraction of nitrogen, ठीक है, बिल्कुल सिंपल है। आप देख लीजिए पार्शियल प्रेशर ऑफ नाइट्रोजन कितना है, 0.76 ATM, और ये भी हमारा दिया है 7.6 into ten raise to minus sorry four plus four A T M, और मोल फ्रैक्शन हमें निकालना है, राइट, नाइट्रोजन का, बिल्कुल सिंपल है। तो आप देख लो zero point seventy six divided seven point six ten raise to minus plus four, ठीक है। इसको निकाल लेते हैं, आपको पता ही है। अगर यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा इस तरह से कर देती हूँ, ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी सिक्स और यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी सिक्स, एक हाउस इस साइड चले गए हम, राइट। तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे आपका जो होगा दैट वन इज़, अगर एक हाउस इस है पाँच आ जाएगा, ठीक है, तो एक कट हो जाएगा, तो आपका ये ऊपर जाएगा तो ten raise to minus five. ये हमारा आया mole fraction for this one. So one into ten raise to five, this is the mole fraction for nitrogen in solution. कहाँ है ये? है ऑप्शन सी, ठीक है। तो according to Henry's law partial pressure of the nitrogen is directly proportional, you can say that is equal is a proportional to mole fraction of the nitrogen. जो पार्शियल प्रेशर होता है नाइट्रोजन का वो उसके मोल फ्रैक्शन को डिपेंडेंट होता है, ठीक है, इस हिसाब से देखें। चलो नेक्स्ट आता है आपका डेंसिटी। एक दिया है आपको, बहुत सिंपल प्रॉब्लम है कि भाई यहाँ पे आपकी दी हुई है उन्होंने डेंसिटी, देख लीजिए क्या दिया है, the density of two molarity, two molarity solution of solute is this one. चलो जो जो चीज़ें दी है वो देखते जाते हैं। एक सॉल्यूशन दिया है जो टू पॉइंट ज़ीरो मोलैरिटी का सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन, ठीक है, उसमें डेंसिटी दी है वन पॉइंट टू ग्राम पर लीटर, ठीक है, और सोल्यूट का मॉलिक्यूलर मास दिया है, सोल्यूट का कितना है हंड्रेड ग्राम पर मोल। तो हमें सॉल्यूशन की क्या निकालनी है, मोलैलिटी। बिल्कुल सिंपल है, क्या करेंगे हम इसके लिए, बिल्कुल पहले two molarity solution means two moles, right, of solute present in one hundred M L solution, ठीक है। अब देख लीजिए वॉल्यूम मिल गया सॉल्यूशन का, डेंसिटी भी है, वॉल्यूम और डेंसिटी आप देख लीजिए, density is equal to mass upon volume. Density दी है सॉल्यूशन की, वॉल्यूम भी दिया है, तो mass of solution is equal to D into V. One point कितना है आपका टू और वॉल्यूम है थाउजेंड, तो आपका आ गया ट्वेल्व हंड्रेड ग्राम। ठीक है, चलो अब नेक्स्ट देखते हैं। आपको दिया है number of moles W by M. देखो नंबर ऑफ मोल्स कितने दिए हैं, टू मोल्स सोल्यूट के। मास ऑफ द सोल्यूट नहीं दिया है, डब्ल्यू निकालना है, और मॉलिक्यूलर मास कितना दिया है हंड्रेड। तो आपका मास ऑफ यहाँ से मास ऑफ सोल्यूट आएगा two multiply ten hundred two hundred gram. चलो मास ऑफ सॉल्यूशन मिल गया, मास ऑफ सोल्यूट मिल गया, तो हमें मास ऑफ सॉल्वेंट मिल जाएगा। तो मास ऑफ सोल्यूट के लिए, सॉल्वेंट के लिए देख लीजिए क्या करेंगे हम। You find that mass of solvent is equal to, you can calculate it here in this way, ऐसे करोगे कैलकुलेट। देखिए सो हमारे पास है mass of solvent is equal to mass of solution minus mass of solute. 1200 minus 200 that is 1000 gram. और मोलैलिटी निकालनी हमें, molality is equal to M is equal to number of moles, number of moles of solute upon mass of solvent in kg. तो मोलैलिटी हमारी है यहाँ पे दैट इज़ कितनी है, सॉरी नंबर ऑफ मोल्स टू है हमारे, right. Number of moles are two upon mass of solvent gram में दिया है, तो डिवाइडेड हम करेंगे थाउजेंड ऊपर जाके, तो हमारे आएगा टू मोलैलिटी। तो आपका आंसर टू मोलैलिटी है। तो आप यहाँ पे देखिए टू मोलैलिटी का है आपका ऑप्शन ए। ठीक है, चलो अब एक लास्ट वाला है फिफ्टीन नंबर का, वो मैं यहाँ पे डिस्कस कर रही हूँ। The experimental and calculated elevationinboilingpoint of an electrolyte. आपको जो दिया है, देखिए एक इलेक्ट्रोलाइट है, तो ए बी नाम का इलेक्ट्रोलाइट है, उसका एक एक्सपेरिमेंटल और एक calculated elevationinboilingpoint दिया है, राइट, elevationinboilingpoint. तो आपको यहाँ पे देखना है कि at a in its aqueous solution at a given concentration आपको दिया है zero point eighty one and zero point fifty four, ठीक है, केल्विन। तो the percentage ionization of electrolyte at this concentration is, आपको परसेंटेज कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पे निकालना है। बिल्कुल सिंपल है। देखो यहाँ पे एक आपको दिया है एक एक्सपेरिमेंटल और calculated boiling point, elevationinboilingpoint, एक इलेक्ट्रोलाइट ए बी है, उसका आपको दिया हुआ है। बिल्कुल यहाँ पे आपको जो जो चीज़ें दी गई हैं, तो हमें percentage of ionization of electrolyte निकालना है। तो सबसे पहले हमें देखना है कि जो ए बी हमका इलेक्ट्रोलाइट दिया है, जब आप उसको आयोनाइजेशन करोगे तो ए प्लस और बी माइनस मिलेगा। तो आपको पता ही है इनिशियली जो आपका होता है वो वन नंबर और जीरो जीरो, ठीक है। और जब आप एट इक्विलिब्रियम देखते हो, इक्विलिब्रियम में वन माइनस अल्फ़ा और ये अल्फ़ा और ये अल्फ़ा, सो टोटल मोल्स आपके आएँगे, total moles is equal to one minus alpha plus alpha plus alpha, that is one plus alpha, ठीक है, डिवाइडेड वन। ये हमारे टोटल मोल्स वो किसके बराबर आएँगे, आई के बराबर आएँगे, ठीक है। अब देखिए आई बराबर और एक फार्मूला है हमारे पास, observe colligative property divided normal colligative property. Observe colligative property divided normal colligative property, ठीक है। Observe colligative property and normal property. आपने देखा होगा कि भाई यहाँ पे ऑब्जर्व कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में हमारा elevationinboilingpoint है वो जीरो पॉइंट एटी वन और ये जीरो पॉइंट फिफ्टी फोर है। और आपको पता ही है eighty one divided fifty four, nine multiply nine, nine multiply six, and this is three by two, that is one point five. ये किसके बराबर आया, आई फैक्टर के बराबर, ठीक है। अब आपको पता ही है I is equal to what they have given that, हमें निकालना है I is equal to one plus alpha that is one point five. So alpha is equal to one point five minus one that is zero point five, मतलब और कितना परसेंट, फिफ्टी परसेंट।
ठीक है, फिफ्टी परसेंट कितना आएगा, फिफ्टी परसेंट, और फिफ्टी परसेंट के लिए दिया है यहाँ पे दिस वन। ओके, आशा करती हूँ आपको पाँच के पाँच एमसीक्यू समझ में आ गए होंगे। इसमें फिर हमने क्या किया, इलेक्ट्रोलाइट दिया था ए बी, इसका आयोनाइजेशन किया ए प्लस और बी माइनस, राइट। इनिशियली आपका है one zero zero one minus alpha, तो टोटल आपके नंबर ऑफ मोल्स आ जाएंगे वन प्लस अल्फा, राइट। तो आपको पता ही कि आई के लिए है ऑब्जर्व कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी यहाँ पे कौन सी है, elevationinboilingpoint, राइट। तो ऑब्जर्व elevationinboilingpoint आपका दिया है जीरो पॉइंट एटी वन और आपका जो एलिवेशन दिया है एक्सपेरिमेंटल और calculated, normal means calculator, normal means calculated elevationinboilingpoint zero point fifty, I factor निकाल लिया, उस हिसाब से हम अल्फा निकाल सकते हैं, ठीक है। Thank you for observing this video, please share to maximum students and subscribe my channel also. Thank you.